गैमरा स्मार्टफून अंडर 30 दाउस तो परी अगर आपको कैमरा स्मार्टफून चाहिए बेस्ट कैमरा स्मार्टफून चाहिए 30,000 के पज़र रेंज में ये वीडियो इस पैशली आपके लिए ज्यादे समय खराब नी करते हैं बात करते हैं सीधा नमबो 5 की नमबो 5 की बात करूए नमबो 5 पर यार मैंने रखा है LG G8X को अगरे स्मार्टफून की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ पहले इसका प्राइज लाइक आपको 50,000 के बज़र वेंजी में देखनी को मिलता था जो की गीमिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा तकड़ा भी अगर आप हाड़कूर गीमिंग करना जाते हो आप इसली नॉर्मली कर सकते हो जो 6GB RAM के साथ देखने को मिलता है प्लस भी मैं आपको ये चीज़ बता देना जाता हूँ कि जो स्मार्टफून है न आपको IP68 रेटिंग वाटर एंडस रिजिस्टन रेटिंग के साथ देखने को मिलता है मतलब आपको waterproof स्मार्टफून देखने को मिल जाता है अगर पानी में गिर भी जाता है 1.5 मीटर तक आप नॉर्मली डिपक करके रख सकते हो आधे गंटे तक तो यहाँ तीसे जार के बजल में आपको waterproof स्मार्टफून मिल जाना वो भी LG की और से और क्या चाहिए प्लस मैं जादा शुकिनों आपके लिए बहुत ही ज्यादा तगड़ा होने बाला है बैक कैमरे में अगर आप फोटोस गरा के लेगर करोगे तो आप अपने फेस को देख सकते हो कि फोटोस में पूरा आ रहा है के नहीं आ रहा है कि आपको डूल डिस्प्ले देखने को मिल जाती ज इन दोनों में से भाई जो भी आपको सही लगता है आप उस स्मार्टफोन के और जा सकते हो अगर मैं स्मार्टफोन की बात करूं तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि रियल्मी एक्स 3 सूपर जूम में आपको IPS LCD देखने को मिलती है जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देख देखने को मिलती है प्लस पाइब में आपको यह भी चीज़ बता देना चाहता हूं कि रियल्मी एक्स 3 सूपर जूम में आपको जो परसाइस तरह है वो बहुत ही तगड़ा मिलता है जो कि आपको स्नैप्टेकन 855 प्लस देखने को मिलता है जो कि सावन नेमेडियर टेक्न प्लस मैं आपको यह भी चीज़ बता देना चाहता हूं कि रियल्मी एक्स 7 प्रो में आपको 65 वाड का फास चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि आपके स्मार्टफून को सिर्फ और सिर्फ आदे गंटे में 35 मिनिट्स में फुल चार्ज कर देगा तो यहार में आपको द स्मार्टफून स्पैसिफिकेशन उसके ज्यादा दगड़े हैं लेकिन रियल्मी एक्स 3 सूपर जूम का जो कैमरा है उसके साथ जो प्रसाइसर है वह आपको बहुत अगड़ा मिल जाता है अगर आपने हाड को गिमिंग करनी है वह स्मार्टफून भी आपके लिए पॉफ पर मैंने फिर से रखने हैं दो स्मार्टफून मैं बात कर रहा हूं आपको डवल ज्यादा सही लगेगा एंड जो वीव वीटवन्टी है इसके तीनों ही कलर्स बहुत ही ज्यादा सूट करते हैं ठीक है दोनों में प्रसाइसर आपको ज्यादा तगड़ा मिल जाता है लेक IQ 003 का जो प्रसेसर है वो जादा तगड़ा है as comparison किया जाए Vivo V20 Pro के साथ लेकिन जो Vivo V20 Pro है उसका camera जादा तगड़ा है as comparison किया जाए IQ 003 के साथ तो अपनी requirement देख लेना मतलग CDC बात है यार मैं आपको एक चीज कलियर कर देता हूं आपको अगर gaming करनी है multi-dasking करनी है आपके लिए perfect deal होने वाला IQ 003 अगर आपको camera के recording smartphone चाहिए Vivo V20 Pro जो है वो आपके लिए perfect deal हो जाएगा तो इस चीज को आप ध्यान में रखना अगर आपको लाइक प्रसेसर दगड़ा चाहिए IQ 003 आप इस smartphone के और जा सकते हो अगर आपको like camera चाहिए तो Vivo V20 Pro आपके लिए perfect deal हो जाएगा आगे बात करते है नंबर टू की नंबर टू की बात करूँ नंबर टू पर यार मैंने रखा है अगर स्मार्टफून की बात करूँ सबसे पहले आपको यह स्मार्टफून 5G देखती को मिल जाता है इसके कलर इसका डिजाइन इसकी लुक मतलों बहुत ही ज्यादा अपर है माई की और से आता है माई भी एक ट्रस्टेड ब्रैंट है दो विर्ट में देखने को मिलेगा यह स्मार्टफून 6GB RAM के साथ और 8GB RAM के साथ दो कलर में दोनों कलर इसको बहुत ही ज्यादा सूट करते है अगर आपने हाड़कोर गेमिंग करने आप इसली नौमी कर सकते हैं इसमें आपको एमलेट डेस्प्ले तो नहीं मिलती लेकिन इसमें आपको IPS LCD देखने को मिलती है जो की वानवाटीफू रिफ्रेश एड़के साथ देखने को मिलती है जो की गुरीला ग्लास 5Q प्रेशन क साथ देखने को मिलता है ट्रेपल कामरा मिल जाता है जिस पर आप 8K वीडियो शूट कर सकते हो फ्रेंट में आपको ट्वर्टिंग में अक्सल की सेल्फी मिल जाती है लेकिन आपको 4K और आप्शन तक भी नहीं देखने को मिलता है बैंटर की बातों को 560 में मेंस की एधिकरिए चाहिए यह स्मार्ट्फून आपके लिए बहुत अपर होने वाला करीक के भॉरnd मेद्सी जाय्यच पर चाहिए यह समार्ट्फून आपके लिए बैस्ट दील होगा अभी आगे बात करते हैं thaमबो वां की話 को थे Samsung Galaxy A52 को तो सबसे पहले बई मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूं कि आपको नौन चानी स्मार्ट फून देखने को मिल जाता है तीस हजार के बच रिंज में Samsung के फून तो बहुत ही ज़्यादा तगड़े होते हैं यदर आप 15,000 से उपर Samsung के फून लेती हो ना तुन में आपको बैंटरी तो अच्छी मिली जाती है प्लस आपको सभी में मतलब Super AMOLED या AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलते हैं जो कि डिस्प्ले इन मतलब समसंग के स्मार्ट फून का डिस्प्ले हो गया बैटरी लॉंग बैंटरी लाफ हो गया एंड प्राइवेसी सिस्टम हो गया यह चीज बहुत ही ज्यादा तगड़ी होती है इसमें आपको फार जी फून मिल जाता है सुपर एमुलेट डिस्प्ले मिल जाते हैं जो कि 120 रिफ्रेश्ट के साथ आते हैं जो कि गोईला ग्लास फाइब प्राइशन के साथ देखने को मिलते हैं और प्रेणी चैस्टिंग की बात को एंड्रेट इलावन देखने को मिल जाता है तीन वीनिट में यह स्मार्ट फू सेल्फी में भी आप 4K विल्यो शूट कर सकते हूं आपको 525 वाड़क आपको फार्ट चार्जर देखने को मिल जाता है मतलव आपका एक देन तो निकाल देखा अगर आप हार्ड़कूर गेमिंग नहीं करते हो तो आपका एक देन तो नामली नहीं निकलने वाला आपको आई पी 67 वाटर इंडस्टिर जिसने रेटिंग देखने को मिल जाते हैं मतलव वाटर प्रूफ स्मार्ट फून है अगर मतलव वान मीटर तक अगर आप इस स्मार्ट फून को डिप कर देते हो आदे गंटे तक तो भी आपका फून खराब नहीं होने बाला तीस हजार के बिजर वेंज में आपको वाटर प्रूफ स्मार्ट फून मिल जाता है वो भी सैंसंग किया उसे तो यह मैंने आपको बता स्मार्ट फून आपको वाटर प्रूफ स्मार्ट फून बता दिया जो कि 30,000 के बिज में सच में यहां तक वो पहुंच ते है ठीक है तो इस चीज को आप ग्यांग में रखना तो यह अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाते है खत्म अगर आपको मेरी वीच्छी लगिया व अबने विडियो साथ तेंक यू